Hello friends, welcome to our channel Pathik the guide. दोस्तों, Nainital भारत का एक ऐसा टूरिस्ट डेस्टिनेशन है जहां पर प्रत्येक वर्ष लाखों की संख्या में टूरिस्ट विजिट करने के लिए आते हैं, लेकिन इनमें से बहुत से लोगों को सही जानकारी न होने के कारण सिर्फ Nainital सिटी और यहाँ के कुछ ही Sightseeing देख पाते हैं। वैसे तो Nainital में घूमने और देखने के लिए एक से बढ़कर एक बहुत से प्लेसेस हैं और आप जिन भी प्लेसेस पर जाएंगे वहाँ पर जाकर आपको अच्छा लगेगा, लेकिन Nainital की रियल ब्यूटी उन साइट सीन्स में है जहाँ पर आप सही जानकारी न होने के कारण नहीं जा पाते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Nainital के उन साइट सीन्स के बारे में बताऊंगा जहां पर जाकर आपको Nainital की रियल ब्यूटी देखने को मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक देखें। दोस्तों, Nainital के Sightseeing में सबसे पहला प्लेस है स्नो व्यू पॉइंट। यह प्लेस बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ से आपको हिमालय का काफ़ी खूबसूरत व्यू देखने को मिलता है और इसके साथ ही यहाँ पर टूरिस्टों के एडवेंचर और एंटरटेनमेंट के लिए भी बहुत सी चीज़ें हैं। यहाँ पर आप चाहें तो अपने फ्रेंड्स तथा फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। यह Nainital का एक ऐसा प्लेस है जहाँ पर रोपवे की फैसिलिटी अवेलेबल है। Nainital के मॉल रोड से स्नो व्यू पॉइंट तक आने के लिए रोपवे मिल जाएगा और इसका किराया लगभग 350 रुपये है। Nainital के Sightseeing में सेकंड स्पॉट है lovers point. Newly married couples के बीच फेमस यह प्लेस बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ से आपको पहाड़ियों और घाटियों का सुंदर व्यू देखने को मिलता है। यह प्लेस वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के लिए भी बहुत ही अच्छा प्लेस है और यहाँ आने वाले लगभग सभी टूरिस्ट यहाँ पर वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी जरूर करते हैं। लवर्स पॉइंट के पास से आपको यहाँ के थर्ड स्पॉट टिफिन टॉप की तरफ जाने के लिए ट्रैक मिल जाएगा, जहाँ पर आप चाहें तो हॉर्स राइडिंग या फिर ट्रैकिंग करके टिफिन टॉप तक जा सकते हैं। अगर आपको ट्रैकिंग करना पसंद हो तो आप यहाँ से लगभग 5 किलोमीटर की ट्रैकिंग करके टिफिन टॉप और टिफिन टॉप से लगभग 1 किलोमीटर की ट्रैकिंग करके दौड़ती सीट तक पहुँच जाएंगे। यहाँ से आपको Nainital सिटी का काफ़ी खूबसूरत व्यू देखने को मिलेगा। किलवरी रोड पर स्थित हिमालय दर्शन पॉइंट Nainital का फोर्थ साइट सीन है। यहाँ से आपको नंदा देवी, पंचाचूली, त्रिशूल पर्वत और ऐरावत पर्वत की बर्फ से ढकी हुई चोटियाँ और ग्लेशियर्स का खूबसूरत व्यू आपको देखने को मिलता है। हिमालय दर्शन पॉइंट पे जाते समय एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जब भी आप हिमालय दर्शन पॉइंट की तरफ जाएं तो कोशिश हमेशा ये करें कि आप जल्दी से जल्दी अर्ली मॉर्निंग यहाँ पहुँचने की कोशिश करें, क्योंकि सुबह के समय यहाँ का मौसम बिल्कुल क्लियर होता है और ये सारे ग्लेशियर्स आपको बिल्कुल क्लियर दिखाई देते हैं। लेकिन दिन के समय ग्लेशियर्स के आसपास धुंध और बादल लग जाते हैं, जिसकी वजह से दोपहर और शाम के समय ये सारे ग्लेशियर्स उतना क्लियर दिखाई नहीं देते हैं जितना कि सुबह के समय दिखाई देते हैं। कभी कभी तो ग्लेशियर्स के पास धुंध और बादल इतने अधिक लग जाते हैं कि इनमें से कोई भी ग्लेशियर्स दिखाई नहीं देता है।
हिमालय दर्शन पॉइंट से वापस आते समय लगभग 1 किलोमीटर पहले पड़ता है टांकी बैंड। टांकी बैंड से लगभग 3 किलोमीटर की ट्रैकिंग करके आपको जाना होगा नैना पीक, जिसे कि हम चाइना पीक के नाम से भी जानते हैं। यही है यहाँ का फिफ्थ साइट सीन। Nainital का सबसे शानदार और खूबसूरत व्यू यहीं से दिखाई देता है, लेकिन Nainital आने वाले बहुत ही कम टूरिस्ट यहाँ आ पाते हैं। यहाँ पर आते समय इस बात का ध्यान रखें कि हिमालय दर्शन पॉइंट की तरह ही आप यहाँ पर भी अर्ली मॉर्निंग पहुँचें। अगर आप हिमालय दर्शन पॉइंट जल्दी पहुँचेंगे तो आप यहाँ पर भी अर्ली मॉर्निंग पहुँच जाएंगे, क्योंकि यह प्लेस हिमालय दर्शन पॉइंट के काफ़ी नज़दीक है। आप हमेशा कोशिश करें कि दोपहर तक नैना पीक पहुंच जाएं, क्योंकि दोपहर तक यहाँ का मौसम बिल्कुल क्लियर होता है, जिसकी वजह से आपको नैना पीक से Nainital सिटी और नैना लेक का खूबसूरत व्यू देखने को मिलता है। दोपहर के बाद से यहाँ धुंध बढ़ने लगती है, जिसकी वजह से Nainital का व्यू उतना क्लियर दिखाई नहीं देता है। Nainital का छठा sightseeing lake view point है, जो कि किलवरी रोड पर ही पड़ता है। हिमालय दर्शन पॉइंट की तरफ जाते समय या फिर हिमालय दर्शन पॉइंट और नैना पीक की तरफ से वापस आते समय आप यहाँ पर आ सकते हैं। यहाँ से नैना लेक का खूबसूरत व्यू दिखाई देता है। दोस्तों, Nainital सिटी का सातवां और लास्ट साइट सीन यहाँ का वाटरफॉल है, जो कि Nainital आते समय Nainital बाईपास रोड पर पड़ता है। यह वाटरफॉल भी काफ़ी प्यारा और काफ़ी खूबसूरत है, तो आप यहाँ पर Nainital आते समय विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, Nainital के सभी साइट सीन्स में सबसे अधिक घूमे जाने वाले places Himalaya Darshan point, lake view point and lovers point है, जहां पर सबसे अधिक टूरिस्ट विजिट करते हैं, क्योंकि इन प्लेसेस पर जाना काफ़ी आसान है और Nainital आने वाले लगभग सभी टूरिस्ट यहां पर आते हैं। इसके अलावा Nainital बाईपास रोड से Nainital आने वाले लगभग सभी टूरिस्ट यहां के वाटरफॉल पर भी विजिट करते हैं। लेकिन बात करें यदि व्यू की, तो Nainital सिटी का सबसे प्यारा और सबसे खूबसूरत व्यू नैना पीक से दिखाई देता है, जहां पर सबसे कम टूरिस्ट विजिट करने के लिए आते हैं। अगर आप Nainital आएँ तो आप यहाँ के नैना पीक जरूर जाएं, क्योंकि Nainital की रियल ब्यूटी आपको इसी प्लेस से देखने को मिलती है। तो दोस्तों, अभी तक मैंने जितने भी साइट सीन्स बताए हैं वे सभी साइट सीन्स Nainital सिटी के आसपास ही हैं, लेकिन यहाँ पर और भी बहुत सारे साइट सीन्स हैं जो कि बहुत ही प्यारे और बहुत ही खूबसूरत हैं। लेकिन ये साइट सीन्स Nainital सिटी से थोड़े दूर हैं, जिनमें से भीमताल, नौकुचिया ताल, सात ताल, गरुड़ ताल और मुक्तेश्वर जैसे प्लेसेस हैं, जहां पर आप चाहें तो विजिट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आगे और ऐसी वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching video friends.